जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं अप्रैल माह के पहले सप्ताह में, यानी 6 अप्रैल को शुक्रदेव राशि परिवर्तन करेंगे और अगले 27 दिनों तक अपनी राशि वृषभ में विराजमान होंगे। तो ऐसे में राजयोग का निर्माण होगा, शुक्र अपने घर में होंगे, मजबूत स्थिति में होंगे। तो ऐसे में अगले 27 दिनों तक ऐसी कौन सी छह राशियाँ होंगी जिन पर जमकर पैसा बरसने वाला है, तो जानते हैं विस्तार से। शुक्रदेव को ज्योतिष शास्त्र में ऐश्वर्य, धन, संपत्ति और सौंदर्य का कारक माना जाता है और जिन लोगों की कुंडली में शुक्र शुभ होते हैं उन्हें कभी किसी चीज की कमी नहीं होती है। धन, संपत्ति आदि का सुख प्राप्त होता है, परिवार में खुशहाली होती है। शुक्र को वृषभ राशि में 27 दिन रहना पड़ेगा, तो ऐसे में ये 27 दिन कुछ राशियों के लिए बेहद खास होंगे जिनके लिए सुख सुविधाएं इस दौरान हासिल होंगी। तो पहली राशि है मेष राशि। शुक्र का मेष राशि में गोचर बारहवें भाव में होगा, तो ऐसे में आपकी सारी तमन्नाएं पूरी होंगी, आप सही फैसले लेने में सक्षम होंगे, काम को लेकर यात्राओं पर जाने के योग बनेंगे। इस अवधि में आपको पैसे को लेकर तंगी नहीं होगी, लव लाइफ भी अच्छी होगी और शुक्र आपको आनंद महसूस करवाएंगे, जो कि प्रेम और सुख के कारक ग्रह हैं। ऐसे में आपकी सभी समस्याएं खत्म होंगी और आप अपना जीवन आनंदमय में व्यतीत करेंगे। दूसरी राशि है वृषभ राशि। शुक्र गोचर के कारण वृषभ राशि के लोगों को नए मौके मिलेंगे और शुक्र आपकी ही राशि यानी लग्न भाव में विराजमान होंगे। शुक्र वृषभ राशि में विराजमान होकर वृषभ राशि के लोगों के लिए चमत्कार साबित होंगे। इस अवधि में आप यदि नए कार्य शुरू करना चाह रहे हैं तो वो पूरे होंगे। व्यापारियों को मनमाफिक नतीजे प्राप्त होंगे। इस दौरान आर्थिक मोर्चे पर भी आपको सफलता प्राप्त होगी। अगली राशि है कर्क राशि। कर्क राशि के लोगों के लिए इस दौरान सेविंग करने में आपको कामयाबी मिलेगी और शुक्र यहां आपके लाभ भाव में विराजमान होंगे, यानी लाभ के नए अवसर इस दौरान आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही शुक्र की दृष्टि आपके पंचम भाव पर होगी, तो ऐसे में संतान सुख की प्राप्ति होगी, प्रेम संबंध मजबूत होंगे, साथ ही आपके ज्ञान में वृद्धि होगी, एकाग्रता में वृद्धि होगी और आपके अंदर ऊर्जा का स्तर उच्च होगा। यानी इस दौरान कारोबार में नया चांस मिलने के योग बनेंगे और नए मौके भी हासिल होंगे। आपकी आर्थिक स्थिति इस दौरान काफी मजबूत होगी। घर परिवार में सुखी का आनंद महसूस करेंगे। आपसी रिश्ते अच्छे होंगे। अगली राशि है कन्या राशि। कन्या राशि के लोगों के लिए शुक्र नवम भाव में गोचर करते हुए आपके तृतीय भाव पर दृष्टि डालेंगे। तो इस दौरान भाग्य का पूरा पूरा साथ आपको मिलेगा, गुरुजनों का, पिता का पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा और शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों को अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। शुक्र का यह गोचर आपकी चांदी करा देगा, आपको विदेश जाने का अवसर भी प्राप्त होगा, पैसे को लेकर चल रही तंगी दूर होगी, भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा, प्रेम संबंध मजबूत होंगे और साथ ही दाम्पत्य जीवन खुशियों से भरा होगा। अगली राशि है मकर राशि। मकर राशि के पंचम भाव में शुक्रदेव गोचर करेंगे और यहाँ से लाभ भाव पर दृष्टि डालेंगे। तो ऐसे में यह समय छात्रों के लिए बेहद शुभ साबित होगा। आपके ज्ञान में वृद्धि होगी, एकाग्रता में वृद्धि होगी, साथ ही आत्मविश्वास बढ़ेगा। इस राशि के जो लोग प्रेम संबंध से जुड़े हुए हैं उनके विवाह के योग बनेंगे। शुक्र जो कि प्रेम और सुख के कारक है, ऐसे में सुख शांति आपके परिवार में बनी होगी, वाहन सुख की प्राप्ति होगी, संतान प्राप्ति के योग बनेंगे, संतान की ओर से कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा, लाभ के अच्छे अवसर आपको मिलेंगे। इस दौरान आपका करियर ऊंचाइयों पर होगा, व्यापार व्यवसाय में अच्छी उन्नति देखने को मिलेगी, आप करियर में टॉप तक पहुंचेंगे। इस दौरान कारोबारी में भी पॉजिटिव नतीजे प्राप्त होंगे और सेविंग बढ़ेगी। इस दौरान आप बेहतर पैसा कम, पैसा कमाने में सक्षम होंगे। अगली राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लोगों के लिए शुक्र का यह गोचर बेहद खास होगा। इस दौरान चतुर्थ भाव में शुक्रदेव गोचर करेंगे, जो कि माता, वाहन, प्रॉपर्टी, सुख, परिवार का भाव है। तो ऐसे में भवन, भूमि आदि में निवेश करने से अच्छे लाभ प्राप्त होंगे। इस दौरान माता की ओर से भी धन लाभ होगा, परिवार में सुख शांति बनी रहेगी और यहाँ से आपके कैरियर और व्यवसाय के भाव पर शुक्रदेव की दृष्टि होगी, तो कैरियर में भी अच्छे चांस आपको मिलेंगे, व्यवसाय व्यापार में भी अच्छी बढ़त देखने को मिलेगी। और जो लोग जॉब करते हैं, जॉब में भी पूरा पूरा साथ भाग्य का मिलेगा, सेविंग करने में बढ़े बढ़ोतरी होगी, कारोबार में भी प्रॉफिट मिलेगा और यह गोचर आपके लिए लकी साबित होगा। जो लोग बेरोजगार हैं, रोजगार के शानदार मौके हासिल होंगे।
और लाइफ जो है वो बहुत अच्छी होगी। इस दौरान स्वास्थ्य में भी सुधार देखने को मिलेगा। कुल मिलाकर ये छह वो राशियाँ हैं जिनके लिए शुक्र का यह गोचर काफी लकी साबित होगा। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी दोस्तों।